मेरे प्यारे भाई और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। पिछले कुछ दिनों से हम भगवान श्री कृष्ण के बारे में चर्चा कर रहे हैं। श्री कृष्ण ने कंस का वध किया और राजा उग्रसेन को मथुरा के सिंहासन पर बिठाया। यह बात जरासंध कंस जिसका दामाद था उससे सहन नहीं होती। वह कंस के मृत्यु का बदला लेने के लिए बार-बार मथुरा पर हमला करता था। हर बार श्री कृष्ण और बलराम उसे पराजित कर देते थे। यह देखकर श्री कृष्ण ने मथुरा छोड़कर जाने का निश्चय किया और उन्होंने विश्वकर्मा को नई नगरी का निर्माण करने के लिए कहा। तब विश्वकर्मा ने द्वारिका का निर्माण किया और श्री कृष्ण सबको लेकर द्वारिका जाकर रहने लगे। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, भगवान श्री कृष्ण पृथ्वी पर आए तो उन्होंने लोगों को एक ही संदेश दिया और वह था प्यार का संदेश, अमन और शांति का संदेश। उन्होंने अपने जीवन में प्रेम और स्नेह की साक्षी दी। कोई भी व्यक्ति उन्हें प्यार से पुकारता तो वे तुरंत उसके पास चले आते थे। हालात चाहे कैसे भी हो, प्यार भरी पुकार सुनते ही वे अपने सब काम काज छोड़कर उसके पास पहुंच जाते थे। एक राजा की बेटी थी। राजा के छह बेटे थे, पांच बेटे और एक बेटी, एक ही राजकुमारी। इसलिए पिता राजकुमारी से बहुत प्यार करते थे। पिता जब अपने सिंहासन पर बैठते थे तो राजकुमारी को अपने पास बिठाते थे। राजा उसे अपनी आंखों से ओझल होने नहीं देते थे। राजा एक नेक इंसान थे जिनके दिल में प्रभु के प्रति अपार भक्ति और श्रद्धा थी। उनके मन में संतों और साधुओं के लिए प्रेम और आदर था। उनके पास कई साधु संत ऋषिवर आते थे जो उन्हें प्रभु की बातें बताते थे। तब यह नन्हे बालिका तब ये नन्ही बालिका उन साधु संतों की बातें बड़े ध्यान से सुनती थी, उनका अमृत पान करती थी। ऐसा करने से उसका हृदय प्रभु प्रेम से भर उठा।
मेरे प्यारे भाई और बहनों, कई बार महर्षि नारद राजा के पास आकर श्री कृष्ण के बारे में कई बातें बताते थे। यह नन्ही बालिका जब बातें सुनती थी तो उसके मन में श्री कृष्ण के दर्शन करने की प्यास, उनके चरण चूमने की प्यास उठती थी। धीरे धीरे उसके मन में श्री कृष्ण के साथ रहने की, उनकी अर्धांगिनी बनने की चाहत उठने लगी। उसने मन ही मन श्री कृष्ण को अपना पति मान लिया। धीरे धीरे बालिका आयु में बढ़ने लगी। स्वाभाविक पिता को अपनी पुत्री के विवाह की चिंता होती है। वे कहते हैं, मुझे तो लगता है मेरी बेटी के लिए श्री कृष्ण के अलावा कोई सुयोग्य वर हो ही नहीं सकता। मैं अपनी बेटी का हाथ श्री कृष्ण के हाथ में ही दूंगा। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जैसा कि मैंने आपको बताया, राजा के पांच पुत्र थे। सबसे बड़े बेटे का नाम रुक्मी था, जो सब पर अपनी धाक जमाता था। अब वह किसी की बात नहीं सुनता था। पिता अपने सबसे बड़े बेटे से कहते हैं, राजकुमारी विवाह योग्य हो गई है, अब हमें उसके विवाह के बारे में सोचना चाहिए। मैंने तो उसके लिए वर भी खोज लिया है। इस पर पुत्र कहता है, पिताजी आपकी बड़ी मेहरबानी है जो आपने मेरा काम आसान कर दिया, नहीं तो मुझे वर की खोज में न जाने कहाँ कहाँ भटकना पड़ता। अच्छा बताइए, आपने उसके लिए कौन सा वर चुना है? तब राजा कहते हैं, मैं तो समझता हूँ सारे भारतवर्ष में एक ही है जो मेरी बेटी का पति बनने योग्य है। पुत्र ने पूछा, वो कौन है? पिता ने कहा, श्री कृष्ण। श्री कृष्ण का नाम सुनते ही पुत्र आग बबूला हो जाता है। वह कहता है, कौन? कृष्ण एक ग्वाला, हमारा खानदान इतना ऊंचा, हम इतने धनवान, हम इतने विद्वान, हम इतने बड़े आदमी, और आप एक ग्वाले को अपना दामाद बनाना चाहते हैं। मैं कभी भी अपनी बहन का विवाह उससे नहीं होने दूंगा, चाहे जमीन आसमान एक हो जाए, फिर भी मैं अपनी बहन का विवाह एक ग्वाले से नहीं होने दूंगा। एक ग्वाला जो बचपन में माखन चुराता था और अब बड़े बड़े डाके डाल रहा है, उसे आप अपनी बेटी का हाथ देना चाहते हैं, ये असंभव है।
बेचारे पिता मजबूर थे। वे सोचते हैं, यदि पुत्र के साथ विवाद हुआ तो पुत्र क्रोधित हो जाएगा। इसलिए राजा कहते हैं अच्छा जो वर तुम्हें चाहते हो उसी से राजकुमारी का विवाह करेंगे। उन दिनों छेदी के राजा का पुत्र था शिशुपाल। शिशुपाल के लक्षण अच्छे नहीं थे और रुक्मी रुक्मी के भी लक्षण अच्छे नहीं थे, इसलिए उसकी सोबत भी ऐसे ही लोगों से थी। रुक्मी कहता है, मैं अपनी बहन का विवाह शिशुपाल से करूंगा। राजकुमारी जब ये यह सुनती है तो उसके दिल में तीर सा चुभ जाता है, क्योंकि उसने तो मन ही मन श्री कृष्ण को अपना पति मान लिया था। आप तो समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रहा हूँ। मैं रुक्मणी की बात कर रहा हूँ। रुक्मणी मन ही मन कहती है, मैं दुष्ट शिशुपाल को कभी भी अपना पति नहीं बनने दूंगी। वह श्री कृष्ण के नाम एक पत्र लिखती है जिसमें वह लिखती है, मैं एक नारी हूँ और कोई भी नारी किसी से अपने विवाह की बात नहीं करती, फिर भी अपनी लाज छोड़कर मैं आपको लिख रही हूँ कि मैं आपसे विवाह करना चाहती हूँ। मेरे भ्राता मेरा विवाह दुष्ट शिशुपाल के साथ करना चाहते हैं। यदि आपने यहाँ आकर मेरी रक्षा नहीं की तो मैं विवाह से एक दिन पहले विष खाकर अपनी जान दे दूंगी। मैं नहीं चाहती कि कोई अन्य पुरुष मुझे छुए। मैं आपको यह भी बता देना चाहती हूँ कि अपने प्राण त्यागते समय जीवन की अंतिम घड़ी में मैं आपका ही ध्यान करूंगी। इसी आशा के साथ कि आप मुझे इस जन्म में नहीं मिले तो कम से कम अगले जन्म में अवश्य मिलेंगे। और यदि अगले जन्म में भी मैं आपको नहीं पा सकी तो मैं यही बात फिर से अगले जन्म में दोहराऊंगी। और यह सिलसिला हर जन्म में तब तक यूं ही चलता रहेगा जब तक आप मुझे स्वीकार नहीं लेते। श्यामा, तेरे चरणों की अगर धूल जो मिल जाए, सच कहता हूँ बस मेरी तकदीर बदल जाए।
श्यामा तेरे चरणों की श्यामा तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए श्यामा तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए सच कहता हूँ बस मेरी, सच कहता हूँ बस मेरी। तकदीर बदल जाए श्यामा तेरे चरणों की। श्यामा तेरे चरणों की गर धूल जो मिल जाए श्यामा तेरे चरणों की गर धूल जो मिल जाए सच कहता हूँ बस मेरी, सच कहता हूँ बस मेरी। तकदीर बदल जाए श्यामा तेरे चरणों की, श्यामा तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए श्यामा तेरे चरणों की।
मेरे प्रियजनों, फिर रुक्मणी एक ब्राह्मण को बुलाकर वह पत्र कृष्ण को भेजती है। श्री कृष्ण को पत्र मिलता है। रुक्मणी की साख श्री कृष्ण के कानों में महर्षि नारद के द्वारा पहले ही पड़ चुकी थी। महर्षि नारद ऐसा करते थे, वे श्री कृष्ण की बातें लोगों को बताते थे और लोगों की बातें जाकर श्री कृष्ण को बताते थे। उन दिनों मिस इंडिया की कंपटीशन नहीं होती थी। अगर मिस इंडिया की कंपटीशन होती तो रुक्मणी अवश्य वह खिताब जीत जाती। रुक्मणी के मुख पर चौदहवीं के चांद से भी अधिक चमक होती थी। उसके दांत मोतियों जैसे, आंखें हिरनी जैसी, बाल भंवरे जैसे काले थे और कमर एकदम पतली थी। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, रुक्मणी ने अपने पत्र में यह भी लिखा था उसका विवाह कौन से दिन होने वाला है। उसने यह भी लिखा था कि विवाह के दिन वह देवी पार्वती के मंदिर में पूजा करने जाएगी और पूजा समाप्त करने के बाद जब वह महल में जाएगी उस समय श्री कृष्ण उसे आकर ले जाएं।
श्री कृष्ण ऐसा ही करते हैं। वे आते हैं और रुक्मणी को उठाकर अपने रथ में बिठाते हैं। इतने में रुक्मणी का भाई रुक्मी आता है और कृष्ण को रोकने की कोशिश करता है, लेकिन श्री कृष्ण उसके तीर कमान के टुकड़े टुकड़े कर देते हैं। इस पर रुक्मी श्री कृष्ण को कई अपशब्द कहता है और अपनी मयान से तलवार निकालकर कहता है, कृष्ण, मैं तुम्हें इस तलवार से टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। तब श्री कृष्ण भी अपने हाथ में तलवार लेकर रथ से नीचे उतरते हैं। उस समय रुक्मणी को अपने भाई के बारे में विचार आता है। वह कृष्ण से कहती है, आप मेरे भाई को जीवन दान दें, आप उसके प्राण न लें। फिर कृष्ण रुक्मणी की मूछ को और सिर के बाल मूंड देता है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, रुक्मणी ने अपने नगर से निकलने से पहले प्रतिज्ञा की, यदि मैंने इस ग्वाले को समाप्त नहीं किया तो मैं अपने नगर में नहीं लौटूंगा। अब श्री कृष्ण के हाथों पराजित होकर रुक्मिणी अपने नगर नहीं लौटता, बल्कि एक नए नगर का निर्माण कर वहीं रहने लगता है। अब श्री कृष्ण रुक्मणी को द्वारिका ले जाते हैं और दोनों का विवाह हो जाता है। मेरे प्रियजनों, श्री कृष्ण कहते हैं, मैं प्यार भरी पुकार कभी अनसुनी नहीं करता। आप में से कई लोग श्री कृष्ण को पुकारते होंगे, किंतु प्यार से नहीं पुकारते होंगे। प्यार से पुकारने की जरूरत है। प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही ज्योत धाम अवतारी, प्यार ही परमेश्वर की भक्ति, प्यार ही निर्मल जीवन शक्ति।
प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही ज्योत धाम अवतारी, प्यार ही ज्योत धाम अवतारी, प्यार ही परमेश्वर की भक्ति, प्यार ही परमेश्वर की भक्ति, प्यार ही निर्मल जीवन शक्ति, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी।
प्यार ही ज्योत धाम अवतारी, प्यार ही ज्योत धाम अवतारी, प्यार ही परमेश्वर की भक्ति, प्यार ही परमेश्वर की भक्ति, प्यार ही निर्मल जीवन शक्ति, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी, प्यार ही श्यामा कृष्ण मुरारी।
मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ईश्वर तो प्यार के भूखे हैं, उन्हें हम केवल प्यार की डोरी से बांध सकते हैं। जो उन्हें सच्चे दिल से प्यार करता है वे उसके योग क्षेम का भार अपने ऊपर लेते हैं। जैसे उन्होंने सुदामा, सुदामा के योग क्षेम का भार अपने ऊपर लिया। मैंने आपको बताया था कि श्री कृष्ण और बलराम गुरु सांदीपनि के आश्रम में शिक्षा ग्रहण करने गए थे। वहीं श्री कृष्ण की भेंट सुदामा से हुई। अपनी पहली भेंट के समय दोनों अच्छे मित्र बन गए। शिक्षा पूरी करने के बाद कृष्ण मथुरा चले गए और सुदामा ने गांव लौटकर एक गरीब लड़की से विवाह कर लिया। सुदामा और उनकी पत्नी सादगी पूर्ण जीवन पसंद करते थे। वे चमक धमक से दूर रहते। अपनी गरीबी से उन्हें कोई शिकायत नहीं थी, क्योंकि उनके हृदय में ईश्वर और कृष्ण के प्रति प्रेम भरा था। सुदामा अपनी पत्नी को अक्सर कृष्ण की बातें बत-, बताते थे। उधर कृष्ण भी मित्र सुदामा के बारे में रुक्मणी को बताते थे। सुदामा के जीवन में काफी काफी तकलीफें थीं। पत्नी और दो बच्चों के पालन पोषण के लिए वे दो वक्त की रोटी भी नहीं जुटा पाते थे, परंतु उन्हें ईश्वर पर विश्वास था और वे बार-बार कहते, भीख मांगने से तो भूखा रहना बेहतर है। धीरे-धीरे ऐसी नौबत आ जाती है कि सुदामा, उनकी पत्नी और बच्चे भूखों मरने लगते हैं। एक दिन पत्नी उसे कहती है, नाथ आप द्वारिका क्यों नहीं जाते?
कृष्ण आपके अच्छे मित्र हैं, वे अवश्य ही आपकी सहायता करेंगे। हाँ, सुदामा कहता है, हम आश्रम में भाइयों के भांति रहे हैं। मुझे विश्वास है कि वे इस ज़रूरत के समय मेरी अवश्य सहायता करेंगे। कृष्ण कोई साधारण मानव नहीं है और तुम तो जानती ही हो कि मैं प्रतिदिन अपने हृदय में उनकी पूजा करता हूँ। अगली सुबह सुदामा द्वारिका जाने की तैयारी करते हैं। उनकी पत्नी उनसे कहती है, नाथ, आपको कृष्ण के पास खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। मैं पड़ोस से कुछ उखड़े चावल ले आती हूँ। एक पोटली में उखड़े चावल लेकर फटे पुराने कपड़ों में सुदामा द्वारिका के ओर प्रस्थान करते हैं। पूरे दो दिन पद यात्रा करके सुदामा आखिर द्वारिका नगरी के मुख्य द्वार पर पहुँच जाते हैं। तब वे एक बैलगाड़ी वाले को देखते हैं और उससे पूछते हैं, क्या तुम मुझे बताओगे कि श्री कृष्ण का भवन कहाँ है? बैलगाड़ी वाले ने पूछा, तुम कौन हो? सुदामा कहते हैं, मैं एक गरीब ब्राह्मण हूँ, बहुत दूर से चलकर आया हूँ द्वारिका के राजा अपने प्रभु से मिलने के लिए। गाड़ी वाला सुदामा के वस्त्र देखकर हंसता है। वह कहता है, क्या यह अपने होश में है? इसके वस्त्र मैले और फटे हुए हैं और यह राजा से मिलना चाहता है। सुदामा स्वयं से कहते हैं, सचमुच मेरे वस्त्र तो फटे हुए हैं, मेरे सारे शरीर पर धूल लग रही है, मैं एक भिखारी जैसा दिखाई दे रहा हूँ, अब मैं क्या करूँ? इसी सोच विचार में चलते चलते वे श्री कृष्ण के निवास, उसके भवन के द्वार पर पहुँचते हैं। द्वार पर एक द्वारपाल खड़ा है। वह पूछता है, तुम कौन हो, किससे मिलना चाहते हो? सुदामा कहते हैं, मैं एक गरीब व्यक्ति हूँ, मेरा नाम सुदामा है, कृष्ण मेरे मित्र हैं और मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। ओ द्वारपाल, कृपया उस दयालु को बताओ कि उनके महल के द्वार पर सुदामा खड़ा है। द्वारपाल आश्चर्य में पड़ जाता है। वह मन ही मन सोचता है, क्या यह ब्राह्मण, यह सुदामा अपने होश हवास में है? यह श्री कृष्ण को अपना मित्र कहता है। इसके वस्त्र फटे हुए हैं, पर मेरे स्वामी श्री कृष्ण तो वास्तव में निर्धनों के मित्र हैं। आदर से साथ, आदर के साथ द्वारपाल सुदामा से कहता है, महोदय, जब तक मैं न लौटूं आप यहीं बैठिए, मैं आपका संदेश अपने स्वामी तक पहुंचाता हूं। श्री कृष्ण अपने सिंहासन पर विराजे थे। उन्हें देखकर द्वारपाल हाथ जोड़कर और सिर झुकाकर श्रद्धा पूर्वक प्रणाम करता है और कहता है, स्वामी, एक निर्धन आदमी आया है, उसने अपने गांव का नाम नहीं बताया, किंतु उसके कपड़े फटे हुए हैं और सारे शरीर पर धूल लगी है। वह महल के द्वार पर खड़ा है, अपना नाम सुदामा बता रहा है, वह स्वयं को आपका मित्र कह रहा है। मेरे प्यारे भाई और बहनों, अब समय समाप्त हो रहा है। कल देखेंगे कि कृष्ण स्वयं भगवान होकर भी एक निर्धन ब्राह्मण का कितने प्रेम से स्वागत करते हैं। ओम शांति शांति शांति।